तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अगर आप लोग Google Pay, Phonepe, Paytm application use करते हो तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि दोस्तों अब आप लोगों को यहां पर ट्रांजैक्शन फीस देना होगा, यानी दोस्तों आप लोगों को यहां पर Processing Fees आप लोगों से लगने वाली है। जो भी आप लोग यहां से मोबाइल Recharge करते हो या आप लोग कोई भी यहाँ पर ट्रांजेक्शन करते हो तो कौन से प्लेटफॉर्म में किस चीज़ का कितना चार्ज लगने वाला है इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। दोस्तों आज का ये छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखना। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए मैं आ चुका हूं मोबाइल की स्क्रीन पर आप लोगों को डिटेल में बताने के लिए आपको कहां पर कितना चार्ज लगने वाला है। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा Phonepe से। यहां पर Phonepe मैं यहां पर ओपन करता हूं। Phonepe एप्लीकेशन ओपन करने के बाद में फिर आप लोगों को यहां पर कहां पर चार्ज लगने वाला है, कौन से ट्रांजेक्शन पर। तो यहां पर दोस्तों अभी यहां पर Phonepe ने जो स्टार्ट किया है वो यहां पर मोबाइल Recharge पर यहां पर आप लोगों को चार्ज देना होगा। कितना देना होगा मैं आप लोगों को बता देता हूं। जैसे कि मैं मोबाइल Recharge पे क्लिक करता हूं, यहां पर कोई सा भी एक मोबाइल नंबर डाल देता हूं, चाहे आप किसी का भी डाल सकते हो। जैसे कि मैं एक यहां पर जियो नंबर डाल देता हूं। जियो नंबर डालने के बाद में यहां पर आ चुके हैं आपके सामने प्लान। अब आप जो भी Recharge करना चाहोगे, जैसे कि मैं यहाँ पर पचास रुपये का एक Recharge करना चाहता हूँ, पचास रुपये का मैं Recharge करूँगा तो आप लोग यहाँ पर देख पाओगे कोई भी यहाँ पर आप लोगों को Processing Fees नहीं है। दोस्तों यहाँ पर पचास रुपये या इससे नीचे के जो भी आप Recharge करोगे उन पर कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है। तो अब हम यहाँ पर पचास रुपये के ऊपर का प्लान चुनते हैं, देखते हैं उस पर कितना यहाँ पर चार्ज है, क्या यहाँ पर चार्ज लगेगा कि नहीं। तो यहाँ पर चेंज प्लान पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम डाल देते हैं इक्यावन रुपये और यहाँ पर इक्यावन में छः जी बी डेटा आता है तो हम इक्यावन रुपये डाल दिया है। तो अब आप लोग यहाँ पर देख पाओगे कि यहाँ पर एक रुपये चार्ज लगा है, जो कि हमने इक्यावन रुपये का यहाँ पर Recharge कर रहे हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर जो Processing Fees है, इनका GST बता रहे हैं ये लोग, तो आपको एक रुपये यहाँ पर देना पड़ेगा। तो हम आपको आगे बता देते हैं, यहाँ पर अगर हम एक सौ निन्यानवे का Recharge करते हैं तो यहाँ पर हमको कितना चार्ज देना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम एक सौ निन्यानवे का Recharge हमने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है, तो आपको यहाँ पर देख सकते हो दो रुपये आप लोगों को Processing Fees देना पड़ेगा, जो कि आप लोगों को यहाँ पर चार्ज लगने वाला है एक सौ निन्यानवे रुपये में। अब हम यहाँ पर दोस्तों तेईस सौ निन्यानवे का Recharge करके देखते हैं, जो कि यहाँ पर तेईस सौ निन्यानवे नहीं आता है, हाँ तेईस सौ निन्यानवे रुपये आ चुका है। और आप लोग यहाँ पर देख पाओगे यहाँ पर भी आप लोगों को दो रुपये चार्ज लगने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों Phonepe में आप लोगों को दो रुपये चार्ज लगने वाला है। अगर आप लोग यहाँ पर पचास रुपये का नीचा Recharge करते हो तो पचास रुपये के नीचे अमाउंट पे कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। तो आपको पता होगा बावन रुपये का मैंने Recharge किया तो यहाँ पर एक रुपये Processing Fees Charge लगा। तो ठीक है, तो ये तो रहा Phonepe का। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जैसे कि आप लोग यहाँ पर कोई भी यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करते हो, डीटीएच Recharge करते हो, क्रेडिट कार्ड यहाँ पर बिल पेमेंट करते हो या रेंट पेमेंट करते हो, कुछ भी यहाँ पर Gas Book करते हो तो आप लोगों को यहाँ पर कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। तो ये यहाँ पर अच्छा है। और आप लोगों को अब यहाँ पर फ़ोन पे में रिचार्ज का चार्ज देना पड़ेगा। तो ये यहाँ पर काफ़ी मुझको बुरा लगा कि यहाँ पर जो हम लोगों से यहाँ पर रिचार्ज का पैसा लिया जा रहा है। तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता होगा कंपनियां हम लोगों से यहाँ पर काफ़ी पैसा यहाँ पर लूट रही हैं। अब ये जो यहाँ पर यूपीआई एप्लीकेशन है ये हमसे चार्ज करने लगे हैं जो भी यहाँ पर हम रिचार्ज करेंगे। अभी तो यहाँ पर रिचार्ज का ही यहाँ पर आप लोगों से चार्ज ले रहे हैं, आने वाले समय में हो सकता है ये सभी पर अपना चार्ज लगा दें, तो यहाँ पर ऐसा आगे हो सकता है। और मैं बात करूँ यहाँ पर गूगल पे और यहाँ पर पेटीएम, तो अभी तो यहाँ पर इन लोगों ने कोई भी अपना चार्ज नहीं लगाया है। हो सकता है फ़ोन पे को देखते हुए यहाँ पर आने वाले समय में ये भी अपना Processing Fees लागू कर दे। तो अभी तो यहाँ पर और कोई प्लेटफॉर्म में आपको चार्ज देखने को नहीं मिलेगा जो कि यहाँ पर फ़ोन पे ने किया है। ये काफ़ी यहाँ पर गलत किया है फ़ोन पे ने। तो अब आप लोग फ़ोन पे से जो भी रिचार्ज करोगे तो आप लोगों को यहाँ पर दो रुपये मैक्सिमम यहाँ पर Processing Fees देना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ आज का वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना ताकि उन लोगों को भी यहाँ पर पता लग पाए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिएगा, बाय बाय।